अलीगर के थाना कौरसी इलाके की पॉस कालोनी ग्यान सरोबर मान सुनोबर में सौंबार को दिन दहड़े जीयो मोबाइल कंपनी के डीलर नीरत सैनी के साथ बाइक सबार बदमासों ने असले के बल पर एक लाख सर्षट हजार की लूट को अंजाम दे कर फरार हो गई गटना की सूचना पर पहुँची पुलिस जाच परताल में जुट गई पीडित नीरत सैनी ने जानकारी देते हुए बताया कि वैग्यान सरोबर इस्तित ओफिस से रामघाट की और बैंक में पैसा जमा करने जा रहे थे इसी दोरन पहले से घात लगाए बैठे अपाची बाइकसवार दो बदवांसों ने मान सवरो कालोनी में डीलर को रोक लिया और सीने पर रवालवर रखकर जान से मारने की धंके देते हुए नगदी से भरा बैग लूट कर फरार हो गई गटना की सूचना इलाका पुलिस समित ब्यापारी संगठन को हो गई मौके पर पहुँचे ब्यापारी संगठन का कहना के इलाके में कई बार ब्यापारियों के साथ लूट की बारदात हो चुकी हैं लेकिन अभी तक किसी का खुलासा नहीं हुआ है जल्दी खुलासा ना होने पर ब्यापारी बड़े आंदोलन को करने के लिए बात दूंगे वहीं मौके पर पहुँचे एसपी सिटी कुलदीप सिंग ने बताया कि इलाके के सीसी टीबी फुटेस तला से जा रहे हैं प्यापारी की तहरीर के आधार पर अग्रिम कारवाई के जा रही है अलीगर से दीपक सर्मा की रिपोर्ट मेरा नाम गौरव सेनी है मैं ग्यांशरोबर कही निवासी हूँ यहां पर अभी एक लाग अट्शाट है रहा है कई बार यहां लूट हो चुकी है प्रसासन आता है और प्रसासन लेकर ले आता है लेकिन एक भी घटना का खुलासा नहीं हुआ है यहां पर लोगों के अंदर भै बना हुआ है क्योंकि सब यहां पर बैपारी वर्क की लोग रहते हैं तो हमारी मांग है कि इस घटना का भी जली सली खुलासा और खुलासा न तो लोग है पोलिस ने अभी एक फोटो उसका ले लिया है और तो अनों हेलमेट पहन के थे और अपाची गाड़ी बताई जा रही है कि यह गंड़ा करीब 11.30 के बीशी गटना है और इसे लोगों में बहुत ज्यादा रोज है कि यह बड़ी-बड़ी हस्तियां रहती है लेकिन दुर्वाग इस बात का है कि इतना सब कुछ होने के बाद भी यहां लोग सुरक्षित नहीं है यह ग्यांसरोब नियुक्ति लाल म सब्सक्राइब नहीं है लेबड़ भी नहीं उलती है यहां पर तना कौरसी में एक मोबाइल कंपनी के जो डीलर है उसके साथ लूट की गटना की पुलिस को सूचना दी है जिसके लिए पुलिस अभी यहां पर मौके पहुंची है और यहां आपके CCTV कैमरे दिखवाय जा र है एक बार तहरीर प्राप्त होने के बाद इस संबंद में बताया सकते हैं अभी इस संबंद में देखे जा रहे हैं फूटेज अभी की घटना है पुलिस को रन मौके पे पहुंची है अभी आगे इसको देखके जो भी होगा कारवाई की जाएगा